Hello everyone, welcome to TheAllusion. इस वीडियो में हम लोग वृक्षों की कुछ प्रमुख जातियों के बारे में पढ़ेंगे। कौन-कौन से वृक्ष हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और परीक्षा में इससे सवाल पूछे जाते हैं, आइए उसको पढ़ते हैं। तो वृक्षों की प्रमुख जातियां जो है दोस्तों, उसको एक आधार पर बांटा गया है जो जाति और उसकी उपयोगिता को दर्शाता है। तो हम इसी आधार पर, जाति और उपयोगिता के आधार पर वृक्षों को निम्नलिखित भागों में बांटते हैं या वर्गों में बांटते हैं। तो पहला देखते हैं सदाबहार वन। तो इन वनों में कौन सी वृक्ष सबसे ज़्यादा होती है या कौन-कौन से वृक्ष आते हैं। दूसरा है मानसून वन। तो मानसून वन में कौन-कौन से वृक्ष आएंगे उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तीसरा है उष्णकटिबंधीय हिमालय के वन। तो हिमालय के नीचे या फिर हिमालय के घाटी से लगते हुए जितने राज्य हैं उन सभी में कौन-कौन से, अ, जो है वो पेड़ पाए जाते हैं, वृक्ष पाए जाते हैं, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आज का जो ये टॉपिक है या फिर क्लास है, तो यह है पहला जो सदाबहार वन जो है इस पर आधारित है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो पसंद आता है लाइक करें, और यदि इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों से ही जाकर इसको ले सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखते हैं सदाबहार वन की लकड़ियों में कौन-कौन से वृक्ष आते हैं। तो रोज वुड है दोस्तों। तो रोज वुड जो है यह मुख्य रूप से पश्चिमी घाट के ढलान में पाया जाता है। पश्चिमी घाट जो है दोस्तों आपको मालूम है कि गुजरात से नीचे की ओर लगते हुए अरब सागर की और मतलब जो है हमारा दक्ष-, म, भारत का सीमा, वहाँ पर गुजरात के नीचे से लेकर केरल तक फैला हुआ एक पहाड़ी श्रृंखला है जिसको हम लोग पश्चिमी घाट कहते हैं। तो यह पश्चिमी घाट के ढलानों पर ही है। पश्चिमी घाट के ढलान में कौन-कौन से राज्य आते हैं ये आपको याद होना चाहिए। मुख्य रूप से तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, ये सभी तो आते ही हैं, लेकिन इसके अलावे कुछ और राज्य हैं जहाँ पर ये वृक्ष पाए जाते हैं। तो वो हैं उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़। इन सभी राज्यों में भी ये वन पाए जाते हैं या फिर ये वृक्ष पाए जाते हैं। इसका लकड़ी जो होता है यह काफ़ी ठोस होता है, मजबूत होता है और बहुत ही उत्कृष्ट होता है, ये आपको याद रखना है। इसका रंग जो है वो गहरा बैंगनी कलर का होता है। इसका उपयोग फर्नीचर, सजावटी प्लाईवुड के काम में किया जाता है। तो फर्नीचर में तो खैर वही सब लकड़ी लगते हैं जो बहुत ज़्यादा कठोर होते हैं, नहीं तो कोमल लकड़ियों से बनाया जाएगा तो फर्नीचर टूट जाएगा। तो इसलिए इस पेड़ की जो है या फिर इस वृक्ष की जो है वो डिमांड काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ये आपको याद रखना है। गुर्जन देखते हैं। गुर्जन एक वृक्ष है जो असम, पश्चिम बंगाल और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाया जाता है। इसका रंग जो है वो धुंधले लाल तथा भूरे रंग का होता है। इसका उपयोग कुछ विशेष कामों में किया जाता है, जैसे पैकिंग पेटी, आप पैकिंग पेटी को एक उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं कि कुछ लग्जरी सामान होते हैं, जैसे कि टाइल्स वगैरह हो गया या फिर और भी बहुत सारे सामान जो आ, किसी राज्य से किसी और राज्य में भेजा जाता है या फिर एक्सपोर्ट के माध्यम से उसको आ, किसी देश में भेजा जाता है। जहाँ हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं तो उसको एक सुसज्जित तरीके से भेजना पड़ता है, नहीं तो क्या होता है कि कुछ सामानें जो है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब लग्जरी होती है, बहुत ही ज़्यादा उसका कॉस्ट होता है, तो वो कहीं टूट ना जाए, उसको अच्छे से भेजने के लिए हम लोग पैकिंग पेटी का इस्तेमाल करते हैं। तो वो जो है इसी वृक्ष के लकड़ी से उसका मतलब निर्माण किया जाता है। दूसरा है चाय के डब्बे में बनाने में, ट्रकों और गाड़ियों के डब्बे बनाने में। आपके यहाँ ट्रक चलते हैं तो आप देखे होंगे कि आज जब ट्रक हम लेते हैं या फिर कोई व्यक्ति है जो ट्रक लेता है तो उसको पहले पूरा ट्रक सजा हुआ या फिर बना बनाया उसको नहीं देता, उसको सिर्फ उसका स्ट्रक्चर दिया जाता है जिस पर एक सीट होता है और चार पांच पहिए होते हैं, जो भी उसमें पहिए जैसे लगे हों चार आठ दस, तो इस तरह के पहिए सिर्फ होते हैं और पूरा का पूरा ढांचा मतलब एक खोखला टाइप का उसको ट्रक दिया जाता है। तो वो ट्रक क्या है कि उसको ले आकर एक जहाँ पर गाड़ी बनाता है अच्छे से वहाँ पर उसको दिया जाता है, तो वहाँ पर इसको बनाया जाता है, इसके पूरे बैक बॉडी को अच्छे से बनाया जाता है। तो कह सकते हैं कि इसका जो गुर्जन का जो पेड़ है या फिर इसका जो लकड़ी है, इससे यही सब काम जो है विशेष काम वो किया जाता है, ठीक है ना। तेलसूर, तेलसूर जो है इसको इरुप भी कहते हैं। इस वृक्ष का जो है मुख्यतः यह कहाँ पाया जाता है यह वृक्ष, तो पश्चिम बंगाल, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ही यह पाया जाता है। कुछ कुछ अन्य राज्यों में राज्यों में भी पाया जाता है। तो यह वृक्ष की लकड़ी जो है अत्यंत ठोस होती है और टिकाऊ भी होती है, जिसका उपयोग किया जाता है किस काम में, तो नाव बनाने में, पुल, खूंटा। खूंटा वो होता है दोस्तों कि किसी चीज़ को आ, मतलब जब ये ठोस है लकड़ी तो जैसे कि कोई शिप आता है या बोट आता है, पहले वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर उतना मतलब डेवलप नहीं है, हम किसी बोट को रोक के रखें, छोटे मोटे बोट को आ, जो पानी का जहाज़ है वो बहाव में कहीं बह ना जाए, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, खूंटा का इस्तेमाल करते हैं। तो खूंटा वगैरह का जो है वो उपयोग इस लकड़ी के माध्यम से हम लोग करते हैं। फिर आगे देखते हैं तो जो ठेला गाड़ी होता है, आपने ठेला गाड़ी शायद देखा होगा कि हर एक शहर में बहुत सारे ठेले होते हैं, ठेले वाले, खोमचे वाले। तो ठेला को बनाने में और रेलवे स्लीपर को बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। तून एक वृक्ष है जो हिमालय के पादगिरी में पाया जाता है। इसका लकड़ी बहुत ठोस तो नहीं होता, फिर भी यह टिकाऊ है। इसका उपयोग चाय के डब्बे, खिलौने तथा फर्नीचर बनाने में किया जाता है।
देखते हैं आबनुस। आबनुस जो वृक्ष है यह कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मालवा तट, गोवा तथा महाराष्ट्र के शुष्क सदाबहार वन में पाया जाता है। सदाबहार वन वो होता है दोस्तों जो सालों भर मतलब बारह मास हरे भरे रूप से रहे, तो उसको बोलते हैं हम लोग सदाबहार वन। तो इसका रंग जो होता है वो हल्के धुंधले पीले कलर का होता है और जिसमें है कि काला रंग की धारी पाई जाती है, ठीक है ना। तो कभी-कभी भूरे रंग की धारी जो है इसमें देखी जा सकती है और प्रायः यह काले रंग की ही धारी इसमें जो है वो देखी मतलब देखा जाता है। कभी-कभी भूरे रंग की धारी भी इसमें देखी जाती है। तो आप इसको मैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये फ़ोटो ज़रूर आपको दिखाया जाए। खैर आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि इसको जो है इसकी लकड़ी जो है यह चिकना करने के बाद मतलब इसमें चमक आती है धातु के जैसे। जैसे कि आपने देखा होगा कभी यूट्यूब वगैरह पे या फिर कहीं भी जो मिस्त्री काम करते हैं, जो काठ या लकड़ी मिस्त्री होते हैं, जो बढ़ई होते हैं, वो काम करते हैं तो उसके पास जो है लकड़ी चमकाने का बहुत सारे मतलब वो उपकरण होते हैं, तो वो लकड़ी को चमकाते हैं, बहुत ही तरीके से घसते हैं, तो उसके बाद इसमें धातु की जैसे इसमें चमक आती है, ठीक है ना। और जो है ये इसमें कीड़े नहीं होते। इसकी ये खासियत है कि यह अपशुन जो है इस वृक्ष के जो लकड़ी है इसमें कीड़े नहीं पनपते हैं। इसका उपयोग नक्काशी तथा सजावट के लिए किया जाता है। यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आपसे बार-बार देखा जा गया है कि ये परीक्षा में पूछा जाता है कि कौन से इसमें से कौन सा जो वृक्ष है उसका उपयोग, उस वृक्ष के लकड़ी का उपयोग सजावट या नक्काशी के काम में किया जाता है। तो आपको यह आंसर देना है ऑप्शन। यह काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है और इम्पोर्टेंट भी है, तो आप याद रखें इसको कि इसका उपयोग जो है वो नक्काशी तथा सजावट के लिए किया जाता है, वाद्य यंत्र बनाने में किया जाता है, खेलकूद सामग्री बनाने में किया जाता है और पियानो के पर्दे और संदूक बनाने में भी इसका उपयोग प्राय रूप से किया जाता है। चापलास है दोस्तों, यह भी एक वृक्ष है जिसका मुख्य रूप से यह पाया जाता है कहाँ पर, तो पूर्वी भारत के पहाड़ी में और कुछ पश्चिमी घाट में पाया जाता है। तो पूर्वी राज्य जो है उसमें पहाड़ी के राज्य कौन-कौन है, तो पूर्वी राज्य के पहाड़ी जैसे हैं कि असम हो गया और झारखंड हो गया, बिहार हो गया, बंगाल हो गया, ये सब राज्यों में ये पाया जाता है। यह बहुत मजबूत और टिकाऊ होता है। इसका निर्माण जो है वो जहाज निर्माण करने में, फर्नीचर, पैकिंग पेटी इत्यादि कामों में इसका किया जाता है। आप देखें कि प्रकृति कितना बड़ा जादूगर है हम कह सकते हैं, क्योंकि जैसे कि हम लोग जानते हैं कि बिहार में हर साल जो है वो बाढ़ आ जाता है, वहाँ पर वहाँ की जन जो आम आबादी है वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र करता है। तो आप देखें कि उसके लिए प्राकृतिक उसको उस तरह का व्यवस्था मुहैया करा दिया गया है उसके द्वारा, जिससे कि वो अपना जो है वो जीवन यापन किसी तरह कर पाए। तो आप देखें कि बिहार में ये चीज़ पाया जाता है चापलास का, तो वो नाव बना सकते हैं, वो रह सकते हैं।
ये राजस्थान में नहीं पाया जाता क्योंकि वहाँ पर वैसा सिचुएशन नहीं है, वैसा जगह नहीं है। तो कुछ कुछ खास खास वृक्ष हैं जो आ, कुछ खास जगह पर ही मिलते हैं। नाहर है दोस्तों, नाहर यह असम और मालबार तट में पाया जाता है। इसकी भी लकड़ी ठोस और टिकाऊ होता है। इसका उपयोग जो है वो स्लीपर रेलवे का बनाने में और बल्ली नाव आदि बनाने में इसका किया जाता है। पून, पून भी एक वृक्ष है जो पश्चिमी घाट, केरल, नीलगिरी और तमिलनाडु में पाया जाता है। आप हमको बता सकते हैं कि नीलगिरी जो है आ, ये किस तरीके से इम्पोर्टेंट है। आप नीलगिरी के बारे में कितना जानते हैं, आप हमको कमेंट में लिख के बताएं। तो यहाँ पर ये पाया जाता है और इससे जो है दोस्तों ये संरचनात्मक कार्य इसमें किया जाता है। संरचनात्मक कार्य मतलब कि किसी चीज़ को बनाना, घर के काम में लाना या फिर चौखट, दरवाज़ा, इस टाइप के काम में इसका जो है उपयोग किया जाता है, फर्नीचर आदि बनाने में। ये वीडियो आपको कैसा लगता है आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। So please subscribe it. The Allusion. Thank you for listening. God bless you all.